हॉलीवुड की साईफाई थ्रिलर मूवीज में जब भी हैकिंग का यूज होता है तो वो हमें एक बियॉन्ड इमेजिनेशन लेवल पर ले जाता है, क्योंकि उस टाइम हमें समझ में आता है कि टेक्नोलॉजी को किस लेवल पर ट्विस्ट किया जा सकता है। लेकिन ज्यादातर मूवीज में हैकिंग सिर्फ कहानी का एक छोटा सा हिस्सा होता है और हॉलीवुड में भी हैकिंग के ऊपर डेडिकेटेड मूवीज बहुत कम बनी है। इसलिए आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ हॉलीवुड में बनी कुछ बहुत ही शानदार मूवीज को जो पूरी तरह से हैकिंग के ऊपर डेडिकेटेड है। इनमें से मोस्ट ऑफ the movies आपको हिंदी में ही देखने को मिल जाएगी, तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। पहली Movie है हू एम आई। 2014 में आई इस Movie को आज तक की सबसे बेस्ट hacking movie माना जाता है। इस Movie में कहानी दिखाई गई एक ऐसे लड़के की जिसने कभी अपने फादर को नहीं देखा है और सिर्फ आठ साल की उम्र में डिप्रेशन में जाने के बाद उसने अकेला रहना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से उसे लगने लगा कि इस पूरी दुनिया में उसकी कोई अहमियत नहीं है और उसे कोई प्यार नहीं करता, सब उसका सिर्फ मजाक उड़ाना चाहते हैं। इसलिए वो अपना पूरा दिन इंटरनेट पर बिताने लगा और फिर धीरे धीरे इंटरनेट की गहराइयों में खोता चला गया, जिसके बाद वो अपना एक खुद का हैकिंग ग्रुप बनाता है और फिर कहानी में आगे क्या होता है ये आप इस Movie में देख सकते हो। Movie को रेटिंग्स मिली आई पर सेवन पॉइंट फाइव की और ये Movie आपको हिंदी में भी देखने को मिल जाएगी। दूसरी Movie है Unfriended dark web. Dark web internet का वो काला हिस्सा है जहां पर बहुत सारी इलीगल चीजें होती है और जो भी इसमें एक बार फंस गया उसका बाहर निकलना बहुत ही ज्यादा मुश्किल होता है। इस Movie में भी ऐसे ही कुछ दोस्तों की कहानी दिखाई गई है जो वीडियो कॉल के जरिए आपस में कनेक्ट होकर डार्क वेब को सर्व कर रहे होते हैं, लेकिन इसी दौरान इनके साथ एक हैकर कनेक्ट हो जाता है और इन लोगों के साथ एक गेम खेलना शुरू कर देता है, जिसके बाद जो भी इस गेम में हारता है उसकी मौत हो जाती है। जिसके बाद क्या होता है ये आप इस Movie में देख सकते हो। इस Movie में डार्क वेब के बारे में बताया गया है कि वहां पर किस तरह की चीजें होती है और कैसे लोग वहां पर फंस जाते हैं। इस Movie को रेटिंग्स मिली आई पर 6.0 की और ये Movie आपको हिंदी में भी देखने को मिल जाएगी। तीसरी Movie है स्नोडेन। ये एक बायोग्राफिकल थ्रिलर Movie है जिसमें एक हैकर एडवर्ड स्नोडेन की कहानी दिखाई गई है जिसने नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी के हाईली क्लासिफाइड इन्फॉर्मेशन को लीक कर दिया था। ये Movie आपको दिखाएगी कि कैसे बड़ी बड़ी Tech कंपनियां यूजर एक्सपीरियंस के नाम पर यूजर्स का सारा प्राइवेट डाटा ले लेती है और उनके ऊपर चौबीस घंटे निगरानी रखती है और उनका गलत इस्तेमाल करती है। इस Movie में दिखाया गया है कि कैसे स्नोडेन एनएसए को और बड़ी बड़ी Tech कंपनियों को एक्सपोज करता है और उनकी सच्चाई सबके सामने ले आता है। Movie को रेटिंग्स मिली आई पर सेवन पॉइंट थ्री की और ये Movie आपको हिंदी में भी देखने को मिल जाएगी। नेक्स्ट Movie है एनोनिमस। ये Movie दो और अलग नामों से भी रिलीज हुई थी जो कि डार्क वेब और हैकर है। ये Movie ट्रू इवेंट्स पर बेस्ड है जिसमें कहानी दिखाई गई एलेक्स नाम के एक लड़के की जिसकी फाइनेंशियल कंडीशन खराब हो जाने की वजह से वो इलीगल काम करने लग जाता है और एक साइबर क्रिमिनल ग्रुप को ज्वाइन कर लेता है। ये ग्रुप करप्ट बैंकों से मिलियन डॉलर्स चुराने की कोशिश करता रहता है, जिसके बाद फिर कहानी में आगे क्या कुछ होता है ये आप इस Movie में देख सकते हो। इस Movie को रेटिंग्स मिली आई पर सिक्स पॉइंट वन की और ये Movie आपको हिंदी में भी देखने को मिल जाएगी। नेक्स्ट Movie है ब्लैक हैट। Movie में निक नाम के एक लड़के की कहानी दिखाई गई है जिसको पुलिस पकड़ लेती है क्योंकि उसके एक कोड को टेररिस्ट के साथ में जोड़ा जाता है, जिसके बाद उसको बचने के लिए पुलिस की मदद करनी पड़ती है, जिसकी वजह से वो अमेरिका और चाइना की लड़ाई के बीच में फंस जाता है। और फिर कहानी में आगे क्या कुछ होता है ये आप इस Movie में देख सकते हो। इस Movie के मेन लीड में आपको क्रिस हेम्सवर्थ देखने को मिल जाते हैं जिनको आपने थॉर की मूवीज में देखा है। Movie को रेटिंग्स मिली आई पर सिक्स पॉइंट वन की और ये Movie आपको हिंदी में भी देखने को मिल जाएगी।
नेक्स्ट Movie है the fifth estate. ये एक बायोग्राफिकल ड्रामा Movie है जिसमें न्यूज लीकिंग वेबसाइट विकीलीक्स की कहानी दिखाई गई है। ये Movie हमें दिखाती है कि विकीलीक्स दुनिया की सबसे ज्यादा खतरनाक वेबसाइट कैसे बनी और इसकी शुरुआत कैसे हुई, इसके फाउंडर्स कौन थे और इसने दुनिया के बड़े बड़े सीक्रेट्स को कैसे लीक कर दिया। इस ड्रामेटिक थ्रिलर Movie में इंटरनेट के रिसोर्सेज और उसके पावर का यूज कर दुनिया के कुछ बहुत ही करप्ट लोगों के डार्क सीक्रेट्स को इस वेबसाइट पर लीक कर देते हैं। ये Movie काफी ज्यादा शानदार है और इस Movie को आपको एक बार तो जरूर देखना चाहिए। Movie को रेटिंग्स मिली आईएमडीबी पर 6.2 की और ये Movie आपको इंग्लिश में देखने को मिल जाएगी। हमारी लिस्ट की सेवंथ Movie है IT. Movie में माइक नाम के एक बहुत ही अमीर आदमी की कहानी दिखाई गई है जिसके पास लाइफ में सब कुछ है, अच्छी वाइफ, अच्छी फैमिली और अच्छा बिजनेस। लेकिन एक दिन उसके IT adviser के साथ माइक के रिलेशन कुछ खराब हो जाते हैं जिसकी वजह से उसकी लाइफ में शुरू हो जाती है कुछ बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम्स, क्योंकि उसका IT adviser उसी की कंपनी के रिसोर्सेज और टेक्नोलॉजी का उसी के खिलाफ यूज करने लग जाता है। अब इसके बाद फिर कहानी में आगे क्या कुछ होता है ये देखिए आप इस Movie में। Movie को रेटिंग्स मिली आईएमडीबी पर 5.5 की और ये Movie आपको हिंदी में भी देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों ये थी कुछ बहुत ही शानदार Hacking Movies जिन्हें आपको एक बार तो जरूर देखना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर कर देना और आपकी कौन सी फेवरेट Hacking movie आप कमेंट में बता सकते हो। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।